Namaskar dosto, मैं हूं sudhir मैं आपको मेरे चैनल पे स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं एक टैबलेट के बारे में जिसका नाम होता है manforce 100 mg tablet. दोस्तों इस टैबलेट को बोला जाता है sildenafil tablet भी बोला जाता है। चलिए जो sildenafil tablet होता क्या है, उसको कौन सा व्यक्ति यूज कर सकते हैं, उसका डोजेस क्या होने वाला है, कौन सा समय में हम इसको इंटेक करेंगे, उसका कैसे काम करता है, इन्हीं सारे के टॉपिक के बारे में आज का वीडियो में कंप्लीट डिटेल बात करने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक बनाए रखें। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों ये जो sildenafil होता है वो पी डी फाइव यानी फॉस्फोडाइस्टरेज टाइप फाइव ये इनहिबिटर एक ग्रुप होता है, उसी ग्रुप के अंदर ये बिलोंग करता है sildenafil. ठीक है दोस्तों, उसको वही व्यक्ति यूज कर सकता है जो सा व्यक्ति का जो संभव समय में जो इरेक्ट नहीं होता है, उत्तेजित नहीं होता अपने लिंग यानी कि पेनिस, ये मेल के जो दवाई होता है यानी कि पुरुषों के लिए बनाया गया है, तो इसी समस्या का जो सा व्यक्ति परेशान है तो वही व्यक्ति इस दवाई को यूज कर सकते हैं। यानी कि इसको मेडिकल टर्म में बोला जाता है erectile dysfunction, erectile dysfunction in man. जिस पुरुष में भी ये समस्या है तो वही यूज कर सकते हैं इस दवाई को। बट ध्यान रहे कोई भी दवाई डॉक्टर की सलाह के साथ यूज करें। ठीक है, चलिए उसके डोजेस के बारे में समझते हैं। दोस्तों उसका डोजेस होता है कोई भी अठारह से पच्चीस उम्र का जो भी लड़का होते हैं, यानी कि अठारह से पच्चीस के बीच में जो भी रहते हैं, जो सा लड़का भी रहता है वो 50 एम जी यूज कर सकते हैं। एंड जो 25 से ज़्यादा होते हैं यानी कि अबव 25 ईयर जो भी है तो वो 100 एम जी यूज कर सकते हैं। तो इसका यूज करने का सही समय क्या होता है, कौन सा सही समय, कैसे, कौन सा टाइम में हम यूज करें जैसे कि हमें बेटर रिजल्ट देगा। दोस्तों जो संभव होता है यानी कि सेक्स करने की आधा घंटे से एक घंटे की पहले इसको यूज करना है, इसको इंटेक करना है। इसको आप इंटेक कर सकते हैं कोई हल्का नाश्ता के साथ या कोई ड्राई फ्रूट के साथ या कोई फ्रूट लेने के बाद इसको यूज कर सकते हैं। बट जो है कोई हेवी फूड यानी कि ज़्यादा खाना खाने के बाद इसको आप अगर इंटेक करते हैं तो उसका रिजल्ट अच्छा दिखाई नहीं देता है। ठीक है, और दोस्तों ये काम कैसे करता है यानी कि उसका वर्क के बारे में समझते हैं। दोस्तों ये क्या करता है कि जब हम इस दवाई को यूज करते हैं तो ये हमारा ब्लड वेसल्स यानी कि पेनिस का जो ब्लड वेसल्स होता है उसको रिलीज करता है। एंड क्या करता है कि पेनिस में जो ब्लड का फ्लो का रेट होता है उसको इंक्रीज करता है, जिसके बाद क्या होता है कि वो हार्डनेस हो जाता है। ठीक है, उसके बाद वो क्या करता है, हार्डनेस होने के बाद वो इरेक्शन होता है, जो पेनिस जो सेक्सुअली एरोस्ट में जो काम आता है, संभोग के समय में जो काम आता है, तो वो क्या होता है, इरेक्शन हो जाता है यानी कि उत्तेजित हो जाता है। तो क्या होता है कि जो सेक्सुअल एक्टिविटी में वो मददगार हो सकता है अपने पार्टनर के लिए। ठीक है दोस्तों, हर एक दवाई का साइड इफेक्ट होता है और ये जो दवाई होता है ये एक प्रेस्क्रिप्शन रिक्वायर्ड मेडिसिन होता है, तो इसका भी साइड इफेक्ट होता है। जैसे कि साइड इफेक्ट में आपको दिखाई दे सकता है मे बी फ्लॉसिंग। फ्लॉसिंग का मतलब ये होता है कि अगर किसी व्यक्ति को सूट नहीं करता है, यानी जो ये मेडिसिन होता है उसका साइड इफेक्ट अगर दिखाई देता है तो सेंस ऑफ वार्म, जैसे कि आपको गर्म जैसे महसूस होगा, अपने मुंह महसूस हो सकता है, अपने कान या अपने जो गला होता है, नेक होता है, और अपनी आय जिससे गर्म जैसे महसूस होगा। उसके बाद हो सकता है हेडेक, ब्लर विजन, जैसे आपको कुछ भी अच्छे से दिखाई नहीं देगा, जैसे ऐसे लगेगा कि सामने में कुछ झापसा झापसा दिख रहा है। इनडाइजेशन, यानी कि कोई भी खाना खा रहे हो तो अच्छे से डाइजेशन नहीं होगा। मसल पेन, स्किन रैशेस, ये सारे कुछ कॉमन से साइड इफेक्ट दिखाई दे सकता है। बट बात ये होता है कि ये जो साइड इफेक्ट होता है और परसिस्ट हो जाता है कि लंबी देर तक अपनी बॉडी में रह जाता है, तो आप डॉक्टर को जरूर कंसल्ट करें। दोस्तों, उसके बाद उसकी प्रिकॉशन की बात करें तो कोई भी अल्कोहल इंटेक करने वाला जो पर्सन होते हैं, आप अगर ये दवाई को ले रहे हो तो अल्कोहल की इंटेक ना करें, क्योंकि ये दवाई होता है अगर आप अल्कोहल के साथ आप इसको यूज कर रहे हो तो उसका बेटर रिजल्ट दिखाई नहीं देता है। और अल्कोहल भी आप यूज कर रहे हो ये दवाई के साथ तो उसका साइड इफेक्ट भी कुछ अनहोनी होने का संभावना दिखाता है। उसके बाद कोई भी खट्टे चीज़ के साथ इस दवाई को यूज, यूज ना करें। खट्टे चीज़ जैसे कि इमली हो गया, संतरा जैसे कि ऑरेंज हो गया, कोई भी खट्टे चीज़ के साथ इसको यूज ना करें। ड्राइविंग करते वक्त ये जो दवाई होता है इसको यूज ना करें, क्योंकि कुछ भी साइड इफेक्ट दिखाई देने के बाद आपका अनहोनी होने का संभावना रहता है। उसके बाद कोई भी हार्ट, किडनी या लीवर जो पेशेंट होती है वही इस दवाई को लेने से पहले अपने डॉक्टर को जरूर कंसल्ट करें और ये भलाई होगा कि आप इस दवाई को यूज ही ना करें। ठीक है, किसी को अगर चेस्ट पेन बनाए रखता है, चेस्ट पेन होता है, तो ये दवाई को आप यूज ना करें। दोस्तों, इन सारे एप्लीकेशन के साथ आपको ये दवाई को इंटेक करना पड़ेगा। दोस्तों, हमारा वीडियो का एक ही मतलब होता है आपको मेडिसिन के बारे में अच्छे से जानकारी मिल सके। हम कहीं से भी कैसे भी प्रोत्साहित नहीं करते हैं कि हमारा वीडियो को देख के आप मेडिसिन का इंटेक करें। कोई व्यक्ति ऐसा कर रहे हैं या ऐसा करवा रहे हैं तो उसकी जिम्मेदारी खुद ले सकते हैं। तो कोई भी मेडिसिन यूज करने से पहले अपने डॉक्टर को जरूर एक बार कंसल्ट करें। डॉक्टर की अगर अवेलेबिलिटी नहीं है तो आप नियरेस्ट फार्मासिस्ट को कंसल्ट कर सकते हैं। दोस्तों, आप और मेरे चैनल को पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन बटन को दबाना मत भूलना। दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहे, मस्त रहे, स्वस्थ रहे, बोलते रहे। जय महाकाल।